Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. BSF new recruitment notification release हुआ है। ट्रेड्समैन कांस्टेबल पोस्ट पर भर्ती की जानी है। ट्रेड्समैन कांस्टेबल पोस्ट के लिए वैकेंसीज आई हुई हैं, जिसमें वैकेंसीज भी काफ़ी अच्छी हैं। 2788 टोटल वैकेंसीज हैं। इसमें मेल एंड फीमेल दोनों के लिए ही वैकेंसीज हैं। मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। 10th pass and ITI holders, आप टेंथ बेस पर भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने आईटीआई किया है तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सो जो कंडीशंस हैं हम आगे वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। अभी इसका जो नोटिफिकेशन है, शॉर्ट नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है, ड्राफ्ट नोटिफिकेशन। इसका जो डिटेल नोटिफिकेशन है बहुत ही जल्द एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में पब्लिश किया जाएगा। सो, जो डिटेल नोटिफिकेशन आएगा हम उसमें और भी क्लियर कर लेंगे बेसिक पॉइंट्स। फिर भी हम यहाँ पर देख लेते हैं जो भी रिक्वायरमेंट है क्या रहेगी। ओके, सो अगर आप इसमें अप्लाई करें, क्योंकि अभी एप्लीकेशन स्टार्ट नहीं हुए हैं, जैसे ही एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में नोटिफिकेशन रिलीज होगा उसी दिन से इसके एप्लीकेशन भी स्टार्ट हो जाएंगे। सो, चलिए अभी हम देख लेते हैं। जैसे फर्स्ट हम इसमें देखेंगे टोटल वैकेंसीज हमने देखी 2788 है, मेल एंड फीमेल दोनों ही कैंडिडेट एप्लीकेबल है। अप्लाई आपको ऑनलाइन करना होगा और एक्सपेक्टेड डेट जो यहाँ पर आ रही है वो है 15 जनवरी। हो सकता है कि 15 जनवरी से इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएं। लास्ट डेट 45 डेज रहेगा। जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में जब भी इसका नोटिफिकेशन पब्लिश होगा उससे 45 डेज तक आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे। सैलरी लेवल थ्री से रहेगी। कांस्टेबल पोस्ट है, लेवल थ्री से इक्कीस हज़ार सात सौ से सिक्सटी नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड तक आपकी रहती है। लेवल थ्री रहता है कांस्टेबल पोस्ट के लिए। एज लिमिट है मिनिमम 18, मैक्सिमम 23। ये जनरल कैटेगरीज के कैंडिडेट के लिए है। रिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट के लिए रिलैक्सेशन मिलेगा, जैसे S C S T candidate के लिए फाइव इयर्स का, ओबीसी कैंडिडेट के लिए थ्री इयर्स का। लेकिन फिर भी जो भी डिटेल रहेगा हम एक बार डिटेल नोटिफिकेशन जब आएगा तब हम उसमें चेक कर लेंगे। फीस यहाँ पर आपको हंड्रेड रुपीज़ रहेगी। अनरिजर्व्ड एंड ओबीसी कैंडिडेट के लिए, एससी एसटी कैंडिडेट के लिए कोई भी एप्लीकेशन फीस यहाँ पे नहीं करनी होगी। आई थिंक फीमेल कैंडिडेट के लिए भी पे नहीं करनी होगी। लेकिन मैं अगेन कहूँगी जैसे ही इसका डिटेल नोटिफिकेशन आएगा एक बार अप्लाई करेंगे, अप्लाई करने से पहले एक बार उसको चेक कर लेंगे। एलिजिबिलिटी की बात करेंगे तो जैसा कि मैंने कहा था, अगर आपने टेंथ पास किया है आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। टेंथ बेस पर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन इसमें टू ईयर का आपके पास जिस भी ट्रेड्स में, क्योंकि वेरियस ट्रेड्स पर यहाँ पर वैकेंसीज हैं, सो जिस भी ट्रेड में आपका एक्सपीरियंस है अगर दो साल का और टेंथ पास हैं आप, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कई कैंडिडेट होते हैं जिन्होंने टेंथ किया हुआ है लेकिन आईटीआई नहीं किया है और डायरेक्ट अगर आपने किसी भी ट्रेड में एक्सपीरियंस आपने ले लिया है तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। या फिर आपने आईटीआई किया है और वन ईयर का एक्सपीरियंस है तो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपने टू ईयर का डिप्लोमा रिलेटेड ट्रेड से किया हुआ है आईटीआई से तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं।
सो, ये इसकी बेसिक इंफॉर्मेशन थी। अब इसमें जो आपका सिलेक्शन प्रोसीजर होगा उसमें आपका एग्जामिनेशन होगा। ये जो एग्जामिनेशन होगा आपका, इसमें आपका जनरल नॉलेज एंड अवेयरनेस के 25 क्वेश्चन, सभी के 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स के रहेंगे। General knowledge and awareness, general of elementary mathematics, analytical aptitude, basic knowledge of Hindi and English. So 100 question 100 marks का रहेगा। अभी इसमें आपका फिजिकल भी रहेगा। सो फिजिकल अभी हम इसमें डिस्कस नहीं करते हैं क्योंकि जैसे नोटिफिकेशन आएगा, मैं अभी आपको नोटिफिकेशन भी शो नहीं कर पा रही हूँ, लेकिन जब भी आएगा हम उस डिटेल नोटिफिकेशन में सब कुछ क्लियर कर लेंगे जो भी बेसिक पॉइंट्स रहेंगे। ओके, सो अगर आप इसके लिए वेट कर रहे थे बीएसएफ में, अगर आपने आईटीआई किया है या आपके पास एक्सपीरियंस और बीएसएफ आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो बहुत ही अच्छी वैकेंसीज आई हुई हैं। अगर मैं कहूँगी इसमें ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि वैसे बीएसएफ के बारे में जो भी डिफेंसेस रहती हैं वहाँ पर आप अप्लाई करते हैं, लेकिन फिर भी कमेंट आते हैं कि क्या हम किसी भी स्टेट से, जम्मू से या आसाम साइड से कि क्या अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें ऑल इंडिया से अप्लाई करते हैं, आप बिल्कुल इसमें अप्लाई कर सकेंगे। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऑल ऑप्शन को प्रेस कर लीजिएगा। Thank you.